Morning everyone, this side Tapan K R Jha. आप सभी का बहुत स्वागत है पैरेट सिक्योरिटी ट्रेनिंग के अंदर। ये ट्रेनिंग हमने पहले कंडक्ट करवा चुके हैं ऑलरेडी, पर इसका एक रिवीजन वीडियो हमने क्रिएट करा है ताकि आ, कुछ अगर कॉन्सेप्ट्स अगर आपको क्लियर नहीं हो पाए तो इस वीडियो के थ्रू आप पूरा समझ सकते हैं कि पूरा हैकिंग का टेक्निक क्या होता है, ठीक है ना। एक पैरेट सिक्योरिटी का एक हैकर कैसे यूज़ करता है real time real time attacking scenario के अंदर, कैसे एक हैकर कौन कौन से टूल्स का बेसिकली यूज़ करता है पैरेट सिक्योरिटी के अंदर वेबसाइट को हैक करने के लिए, डेटा ब्रीचेस करने के लिए, सर्वर्स को हैक करने के लिए। एडवांस लेवल की पैरेट सिक्योरिटी ट्रेनिंग होने वाली है हमारी है, जिसके अंदर हम बताएंगे आपको पैरेट सिक्योरिटी को कैसे यूज़ करा जाए हैकर पॉइंट ऑफ व्यू से, और समझें उसकी टेक्निक को कि वो कौन से प्लेटफॉर्म को या फिर जब भी कोई सिस्टम देखता है या वेबसाइट देखता है तो उस टाइम पे वो क्या सोचता है, कौन से टूल का वो यूज़ करता है। वो सारे वेल नोन टूल हम लोग हमारी इस पूरी वर्कशॉप के अंदर कवर करने वाले हैं। मैं तपन कुमार झा, पिछले ग्यारह सालों से मैं cyber security और क्राइम इन्वेस्टिगेशन के अंदर डील कर रहा हूँ, और हमारी कंपनी जो है ई cyber security, जिसके थ्रू हम ये वर्कशॉप करा रहे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे इंस्टॉलेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो बताऊंगा मैं आपको वो है कि हमारा इंस्टॉलेशन पार्ट क्या रहता है कि एक hacking lab हम डेवलप करेंगे, क्योंकि आपको प्रैक्टिकल परफॉर्म करने पड़ेंगे। ये पूरा हैंड्स ऑन ट्रेनिंग होने वाला है, इसमें थियोरेटिकल नहीं होगा, मतलब बहुत कम होगा थियोरेटिकल, इतना कि समझ में आ जाए टॉपिक आपको, एंड then directly हम लोग प्रैक्टिकल मूव करेंगे। प्रैक्टिकल तब कर पाएंगे जब आपके पास एक हैकिंग सेटअप हो पूरा। तो उसके लिए क्या इंस्टॉलेशन लगता है, कौन कौन से सॉफ्टवेयर्स लगते हैं, या फिर कैसे उसको कॉन्फ़िगर करना है, वो सब चीज़ें मैं हमारी इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। नेक्स्ट वीडियो के बाद फिर हम लोग बात करेंगे कैसे उनको यूज़ करना है। सो स्टार्ट करते हैं। पहले हमें इंस्टॉल करना है hacking lab. आप देखेंगे इंटरनेट पे भी काफ़ी सारी hacking lab अवेलेबल हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, हैक द बॉक्स है, ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आपको hacking lab मिल जाएगी। कुछ, आ, कुछ में फ्री है तो कुछ के अंदर पेड भी hacking lab है, पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने सिस्टम पे कैसे hacking lab बनाएं ताकि आप जितनी प्रैक्टिकल है cyber security के वो सब अपने ही सिस्टम पे परफॉर्म कर सके, क्योंकि आप किसी इंटरनेट पे जाके किसी वेबसाइट को हार्म करेंगे तो वो एक लीगल नहीं होता, ठीक है। तो इसके लिए हम करते क्या है कि हमारे सिस्टम पे ही हम लोग एक वर्चुअल मशीन होस्ट करते हैं, उसके अलावा पैरेट सिक्योरिटी और मेटाएक्सप्लॉइटेबल टू डाल के हम सिस्टम के अंदर ही एक्सप्लॉइट करते हैं, जिसकी वजह से आप रियल टाइम अटैकिंग सिनेरियो को सीख पाएंगे। और जो बगी ओएस बोल रहा हूँ मैं, जैसे मान लो कि आप जब अटैक कर रहे हो तो आप अटैकर होंगे और सामने वाला पर्सन जो रहेगा जिसके ऊपर आप अटैक कर रहे हैं वो विक्टिम होता है, ठीक है। तो जो एक विक्टिम की जो मशीन होगी उसको हम बोलते हैं बगी ओएस, क्योंकि उसके सिस्टम्स में काफ़ी सारी कमियां हैं, तो उसी को हम लोग उसी को हम लोग वर्चुअलाइजेशन के थ्रू होस्ट करेंगे हमारे सिस्टम पे। और वर्चुअलाइजेशन क्या होगा वो भी बताऊंगा मैं आपको। पहले हम जान लेते हैं कि कौन कौन से सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड हैं अगर अपन को एक hacking lab डेवलप करनी है cyber security platform test cyber security के पूरे प्रैक्टिकल्स को परफॉर्म करने के लिए। तो तीन चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट होता है। पहला है वर्चुअल मशीन, vmware आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा ताकि आपने सिस्टम पे आप वर्चुअलाइजेशन कर सकें। vmware एक सॉफ्टवेयर है बेसिकली, अभी आप बेसिक लेवल पे समझेंगे तो vmware एक सॉफ्टवेयर है जिसके जिसके थ्रू हम लोग hacking lab डेवलप कर पाएंगे, ठीक है। सेकंड जो है वो है पैरेट सिक्योरिटी। जैसे आपने विंडोज सेवन अपन यूज़ करते हैं, विंडोज टेन यूज़ करते हैं, जैसे हैकर्स के लिए स्पेशली डिजाइन पैरेट सिक्योरिटी। इसका मेन रीजन पैरेट सिक्योरिटी का हैकर्स का यूज़ करने का मतलब ये होता है कि क्योंकि उनको टूल्स बहुत सारे चाहिए होते हैं हर चीज़ को परफॉर्म करने के लिए। नेटवर्क टेस्टिंग, नेटवर्क हैक करना है, वेबसाइट हैक करनी है, डेटाबेस हैक करना है, वाईफाई जैम करना है, ऐसे काफ़ी सारे अटैक्स के लिए उनको अलग-अलग टूल इंस्टॉल करने पड़ते हैं विंडोज़ में, और काफ़ी सारे टूल्स विंडोज़ में अवेलेबल भी नहीं है। तो एक ओएस डेवलप करके दिया हुआ है जिसे बोलते हैं पैरट सिक्योरिटी। ऐसे ही काली लिनक्स का नाम भी आपने सुना होगा। काली लिनक्स के ऊपर ट्रेनिंग हम लोग एक, एक वीडियो और सीरीज बनाएंगे जिसमें हम काली लिनक्स पे भी कवर करेंगे। पर अभी जो मार्केट में सबसे ज़्यादा वास्ट चल रहा है वो है पैरट सिक्योरिटी। रीज़न ये है कि इसमें काफ़ी सारे टूल्स हैं काली लिनक्स के कंपैरिजन में। काली लिनक्स ने अभी लेटेस्ट वर्जन में काफ़ी कम टूल कर दिए। तो पैरट सिक्योरिटी एक ओएस है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसका यूज़ करते हुए हम लोग सिस्टम्स को हैक करेंगे और न जानेंगे कि किस तरीके से सिस्टम्स के अंदर कमियां निकाली जाती है हैकर के द्वारा। उसके अलावा फिर हम लोग एक यूज़ करेंगे मेटाएक्सप्लोइटेबल टू। ये है विक्टिम की मशीन, क्योंकि जब भी आप कोई टारगेट, कोई अटैक परफॉर्म करोगे तो कोई ना कोई टारगेट होना चाहिए आपका। तो टारगेट जो रहेगा वो हमारा मेटाएक्सप्लोइटेबल टू का मशीन रहेगा। ये एक ऐसा ओएस डिजाइन करा गया, ये बेसिकली प्रैक्टिस के लिए हमने डिजाइन करा हुआ है। जैसे मान लो आपने देखा होगा बॉक्सिंग के लिए हम लोग है ना एक है ना बॉक्सिंग वाला जो किट आता है वो हम यूज करते हैं, जिसके ऊपर हम लोग बॉक्सिंग करते हैं। सो बेसिकली वो लगता है कि प्रिटेंड करता है कि वो एक ह्यूमन है और जिसको हम लोग पंच कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही हमारे अटैकिंग के अंदर भी होता है, hacking lab के अंदर भी होता है कि पैरट सिक्योरिटी तो हमारी मशीन होगी जिससे हम लोग अटैक करते हैं, और दूसरी जो मशीन है वो है मेटा एक्सप्लोटेबल। सो मेटा एक्सप्लोटेबल एक बगी ओएस है जिसके अंदर काफ़ी सारी इनबिल्ट कमियां है, मतलब उसके अंदर इंटरनली काफ़ी सारी कमी है जिसको एक हैकर एक्सप्लॉइट करता है, जिसको एक हैकर, जिसका जिसका एडवांटेज एक हैकर लेता है पैरट सिक्योरिटी का यूज करते हुए। तो ये तीन चीजें बेसिक रिक्वायरमेंट है आपके सिस्टम में होनी चाहिए। अगर ये नहीं है तो फिर आप अपनी hacking lab डेवलप नहीं कर पाते, ठीक है। तो फटाफट चलते हैं, डाउनलोडिंग कैसे करना है, सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कैसे करना है अपने कंप्यूटर के अंदर, कौन कौन सी वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। तो एक टू, एक वेबसाइट है hacking tool dot in, T double O L है, T double O L S नहीं है ये, हैकिंग टूल डॉट इन। इस वेबसाइट पे जाके आपको वो जो भी टूल्स मैं डेमोन्स्ट्रेट करूंगा हमारे पूरे एंटायर दस एंटायर सीरीज के अंदर, वो सब आपको इसी के अंदर मिल जाएगा। तो फटाफट चलते हैं और डाउनलोड करते हैं software and then we will start our practical. सबसे सबसे पहले चलने के लिए आपको करना क्या है, ये दिख रहा होगा हैकिंग टूल डॉट इन, मैंने ओपन कर लिया, ये आपका hacking tool dot in open हो गया। यहाँ पे काफ़ी सारे टूल्स जो है विंडोज़ रिलेटेड टूल्स जो मिल जाएंगे आपको, ये सारे विंडोज़ रिलेटेड टूल्स हैं जो आपको यहाँ पे आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। तो डायरेक्टली आपको जाना है, हैकिंग ओएस दिख रहा है आपको यहाँ पे। हैकिंग ओएस पे जाने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी है, काली लिनक्स का लेटेस्ट वर्जन दे रखा है, पैरट सिक्योरिटी दे रखा है, हैकिंग ओएस मेटाएक्सप्लोइटेबल टू दे रखा है और वर्चुअल मशीन। तो सबसे पहले आप वर्चुअल मशीन डाउनलोड करते हैं। जिनको नहीं पता वर्चुअल मशीन के बारे में, vmware के बारे में, कोई बात नहीं है, मैं नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी हमारी वो वर्चुअल मशीन के ऊपर रहेगी और सिस्टम रिक्वायरमेंट पर रहेगी, तो उससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी सिर्फ हम इसको डाउनलोड कर रहे हैं, अभी आप इतना ही करें, ठीक है। यहाँ पर डाउनलोड नाउ का बटन दे रखा है, क्लिक करें इसके ऊपर, ये आपको वेबसाइट पर लेके चल जाएगा। यहाँ पर नीचे आप जाएंगे बिल्कुल लास्ट में दिख रहा है आपको, यहाँ पे डाउनलोड 64 बिट लिखा हुआ आ रहा होगा, तो इसको आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली डाउनलोड करना शुरू कर देगा ये।
थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, ऑटोमेटिक डाउनलोड करना शुरू कर दिया इसने। ये 558 MB का है और थोड़ी देर के अंदर जब डाउनलोड हो जाएगा तो फिर मैं इसको ओपन करूंगा। इसका पासवर्ड जो रहता है वो होता है 123। मैं लिख देता हूँ पासवर्ड जो है इस नोट इस विनरार फाइल का वो है 123। ध्यान रखें, इस आप इस साइट से कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करेंगे उसका एक बाय डिफॉल्ट पासवर्ड है वो है 123 जो आपको डालना है, ठीक है। तो एक सॉफ्टवेयर तो अभी डाउनलोड हमारा हमारा होना शुरू हो गया। सेकंड सॉफ्टवेयर पे जाता हूँ मैं, तो बैक आता हूँ वापस से। अब मुझे जो जाना है वो सेकंड सॉफ्टवेयर, वापस आप हैकिंग टूल डॉट इन पे आए, इन सबको बंद कर दीजिए, ठीक है। अब मैं डाउनलोड करने वाला हूँ मेरा, ठीक है, मेटाएक्सप्लोइटेबल 2 डाउनलोड करते हैं जो हमारे विक्टिम मशीन होने वाला है, ठीक है। इस पर मैंने क्लिक करा, क्लिक करने के बाद आप देखिए नीचे आपको डायरेक्टली डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा, इस पर आपको डायरेक्टली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे लेकर लैंड करेगा और फिर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड लेटेस्ट वर्जन दिख रहा होगा आपको। ये जो है इसके ऊपर आप कर सकते हैं, ठीक है ना। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पे अब जाके डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, डाउनलोड होना शुरू हो गया है। सो देख सकते हैं आप, ये भी मेरा डाउनलोड होना शुरू हो गया है। एक ये हो रहा है मेरा और एक ये हो रहा है। ये तो मेरा हो गया वर्चुअल मशीन का और ये जो है मेरा हो गया अपना मेटाएक्सप्लोइटेबल का। सो दोनों मेरे डाउनलोड हो रहे हैं। मेटाएक्सप्लोइटेबल भी एक काफ़ी अच्छा ओएस है, तो ऑब्वियसली बात एक ओएस का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है, वो है 825 MB का। तो अप्रॉक्सीमेटली डेढ़ जी बी के आसपास आपको, वन एंड हाफ जी बी के आसपास आपको इंटरनेट इंटरनेट चाहिए मिनिमम, तो बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना, दोनों डाउनलोड करने के लिए। तो ये दो चीज़ें मेरे डाउनलोड हो चुकी। डाउनलोड होने के बाद नेक्स्ट जो मैं जाने वाला हूँ वो है, ये हो गया मेरा पैरेट सिक्योरिटी डाउनलोड करना है। पैरेट सिक्योरिटी एक टारगेट, एक अटैकर मशीन होगी, ठीक है ना। इसके अलावा आप यहाँ यहीं से आप काली लिनक्स का लेटेस्ट वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी जो हमारी सीरीज है वो पैरेट सिक्योरिटी पे, तो मैं पैरेट सिक्योरिटी के बारे में बताऊंगा आपको। तो मैंने यहाँ पे पैरेट सिक्योरिटी पे क्लिक करा, दिख रहा होगा आपको यहाँ पे डाउनलोड का एक लिंक दे रखा है आपको, ये डाउनलोड का लिंक दे रखा है। डाउनलोड नाउ पे क्लिक कर दीजिए आप। क्लिक करने के बाद अब ये जो है ये डायरेक्टली आपको ऑफिशियल वेबसाइट जो है पैरेट सिक्योरिटी, जिसे बोलते हैं parrotsec डॉट ओ आर जी, उस पर लैंड करा दिया। क्योंकि अगर हम लोग अपलोड करेंगे तो ऑब्वियसली बात है वो थोड़ा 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 टाइम के अंदर नया वर्जन देता रहता है, सो उस कंडीशन में पुराना हो जाएगा वो जो हम ओएस दे रहे हैं आपको। तो इसलिए डायरेक्टली ये वेबसाइट पर लेके जाएगा आपको। यहाँ पे सबसे लेटेस्ट वर्जन आप डाउनलोड कर लीजिए। अब यहाँ पे तीन वर्जन आपके सामने आ रहे होंगे, एक तो होगा गेट होम एडिशन, एक सिक्योरिटी एडिशन और एक आईओटी एंड क्लाउड अप्लायंसेस। तो अभी जो हमें करना है वो सिक्योरिटी एडिशन करना है, क्योंकि हम लोग टेस्टिंग के हिसाब से अब इन सब सारे वर्जन में डिफरेंस ये है कि इन सारे वर्जन के अंदर टूल्स उस हिसाब से आएंगे। अगर आप सिक्योरिटी एडिशन कर रहे, ले रहे हैं तो उसमें सारे हैकिंग रिलेटेड टूल्स आएंगे, और होम एडिशन लेंगे तो उसमें बेसिक टूल्स आएंगे, वो सारे टूल्स नहीं आते। सो हमें गेट सिक्योरिटी एडिशन ले लेना है।
नीचे आने के बाद मीट डाउनलोड दे रखा है और केडी, बेसिकली हमें केडी ही केडी ही लेना है। इसके अंदर आपका काफ़ी ईजी हो जाएगा आपको काम करना। अगर आप विंडोज़ से काफ़ी फैमिलियर हैं तो आपको पैरेट सिक्योरिटी में इतनी दिक्कत नहीं आएगी काफ़ी चीज़ें करने में। अब अब टूल रन करने की बात हुई, जो कमांड लाइन पे रन करता है तो ऑब्वियसली बात है उसमें तो आपको थोड़ा सा मुश्किल मिलेगी, पर वो भी मैं बता दूंगा किस तरीके से सीखना है। बेसिकली क्या होता है कि इन सारे टूल्स को रन करने का एक प्री डिफाइंड फॉर्मेट होता है। अगर वो फॉर्मेट आता है आपको तो आप किसी भी टूल को बिना किसी दिक्कत के आराम से रन करके चेक कर सकते हैं। तो वो भी बताऊंगा मैं आपको जैसे अपन स्टार्ट करेंगे इसको। सो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ गए। उसके अलावा तो आपको क्लिक करना है जो केडीई डाउनलोड पे, डेस्कटॉप पे जाना है, सॉरी डाउनलोड पे जाएं आप और डाउनलोड होना शुरू हो गया। 4.2 जीबी का अप्रॉक्सीमेटली ये जो सॉफ्टवेयर है आपका 4.2 जीबी का है और ये कुछ टाइम लेगा अप्रॉक्सीमेट, मेरे इसमें दिखा रहा है 18-19 मिनट। सो ये तीनों डाउनलोड करने के बाद आपके सिस्टम के अंदर जो रिक्वायर्ड सॉफ्टवेयर है वो कंप्लीट हो जाएंगे। सो ये तीन सॉफ्टवेयर आपको इनिशियली डाउनलोड करना है और अगर आपको काली लिनक्स में डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे जाके काली लिनक्स लेटेस्ट वर्जन, मैं उनको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ जिन जिन लोग जिन लोगों के पास प्रोसेसिंग पावर i3 के नीचे, जिनके पास i3 है उनको भी अभी रिकमेंड नहीं कर रहा मैं। ये एक ऑप्शनल दिखा रहा हूँ, अगर आगे जाके अगर आपको डाउनलोड करना है तो इसी वीडियो को देख के आप डाउनलोड कर सकते हैं काली लिनक्स को भी। तो यहाँ पे भी डाउनलोड नाउ का ऑप्शन दे रहा है। अभी ये पूछ रहा है कि वर्चुअल मशीन में चाहिए आपको या फिर आपको बेयर मेटल चाहिए। सो बेसिकली यहाँ पे काफ़ी सारे इसके वर्जन दे रखे हैं। सो सबको देखिए आप है ना कंफ्यूज मत होना कि भाई बॉस इतना सारा वर्जन दे दिया कैसे कौन सा चलेगा, ठीक है ना। थोड़ा सा नीचे आते हैं, दिखाता हूँ मैं आपको। ये दे दिया आपने यहाँ पे 64, ये two thousand twenty one four लेटेस्ट वर्जन है आपकी अभी पैरेट सॉरी काली लिनक्स का। सो ये इंस्टॉलर इंस्टॉलर दे रखा है कंप्लीट ऑफलाइन इंस्टॉलेशन, तो इसको आप डायरेक्टली यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। 2.9 जीबी का अप्रॉक्सीमेटली है ये, बेसिकली छोटा है as compare to Parrot Security. Parrot Security का साइज ऑलमोस्ट जस्ट मतलब ऑलमोस्ट डबल तो नहीं है क्योंकि 4.2 जीबी और ये जो है इंस्टॉलर ये है 2.9 जीबी का। क्लिक करेंगे यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड होना शुरू हो गया, ठीक है। सो ये तरीका है बेसिकली हमारे हैकिंग ओएस को डाउनलोड करने का, जो हमारा पैरेट सिक्योरिटी है, काली लिनक्स है, ठीक है। उसके अलावा आपका वर्चुअल मशीन, vmware और उसके अलावा मेटाएक्सप्लॉइटेबल 2, ये तीन चीज़ें आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। काली लिनक्स मैंने ऑप्शनल पार्ट पे दे रखा है, जिनको ऑलरेडी बेसिक cyber security की नॉलेज है वो काली लिनक्स में डाउनलोड कर लो, पर अभी इनिशियली आप पैरेट सिक्योरिटी को लेके चलना। तो ये चीज़ें, ये तीन सॉफ्टवेयर्स मिनिमम आपके सिस्टम में होने चाहिए ताकि आप अपनी खुद की एक hacking lab डेवलप कर सके और सारे प्रैक्टिकल परफॉर्म कर सके। कुछ प्रैक्टिकल जैसे वायरलेस के ऊपर हम लोग करेंगे, जैसे मान लो कि वाईफाई को जैम कैसे करते हैं, किसी भी यूजर को वाईफाई से निकालते कैसे हैं बिना उस नेटवर्क में जुड़े हुए। सो वायरलेस और फ्रीक्वेंसी रिलेटेड जो वर्क होगा वो हम लोग पेन ड्राइव बूटेबल बना के करेंगे। उसके लिए भी एक वीडियो बनाऊंगा मैं, नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी मेरी, उसके अंदर आपको पता चलेगा कि पेन ड्राइव का यूज करते हुए कैसे मुझे ओएस को इंस्टॉल करना है पेन ड्राइव के अंदर और डायरेक्टली पेन ड्राइव से कैसे रन करना है, जैसे बोलते हैं बूटेबल पेन ड्राइव बनाना, तो वो भी मैं बता दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। सो I hope आपको ये सब चीज़ें क्लियर होगी होंगी कि कौन कौन से बेसिक सॉफ्टवेयर आपको रिक्वायर्ड होते हैं आ, हमारे पर्टिकुलर एक ओएस को पर्टिकुलर hacking lab को इंस्टॉल करने के लिए। तो इतना आप कर लीजिए, ये आपका बेसिक वीडियो वन है, जिसके आप करने के बाद फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जाएंगे जिसमें मैं बताऊंगा आपको वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी के बारे में। अगर आपका सिस्टम जो है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है इस hacking lab को चलाने के लिए, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे। आई होप आपको वीडियो क्लियर होगी। कोई भी इशू आए तो प्लीज़ आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day, take care, bye bye.